Hello students, welcome to my YouTube channel IDEAL CLASSES। Student, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब परिवार में स्वागत है। स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे SIMPLEX METHOD सीरीज के सीरीज नंबर 8 में PRIMAL TO DUAL CONVERSION। अगर कोई कोई प्रॉब्लम प्राइमल फॉर्म में दिया है तो उसे डुअल फॉर्म में कैसे कन्वर्ज करेंगे, आज इसके बारे में डिस्कस करेंगे स्टूडेंट। तो आइए देखते हैं इसके स्टेप्स को। तो स्टेप फर्स्ट स्टूडेंट, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो प्राइमल फॉर्म में दिया गया है, first we convert the problem in canonical form. मतलब सबसे पहले प्राइमल फॉर्म में जो प्रॉब्लम दिया गया है उसको कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। डायरेक्ट हम डुअल, डुअल फॉर्म में नहीं कन्वर्ट करते हैं। तो कैसे करेंगे, अगर हमारा प्राइमल प्रॉब्लम प्राइमल फॉर्म में जो प्रॉब्लम दिया है अगर मिनिमाइजेशन में दिया है तो उसे कैनोनिकल फॉर्म में ऑब्जेक्टिव फंक्शन तो मिनिमाइजेशन में ही रहेगा, लेकिन सब्जेक्ट टू कॉन्स्ट्रेंट को ग्रेटर आर इक्वल में करेंगे सभी सब्जेक्ट टू कॉन्स्ट्रेंट को। अगर प्राइमल में लेस आर इक्वल है तो उसे कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए ग्रेटर आर इक्वल के फॉर्म में माइनस वन से पूरे इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर देते हैं। और अगर हमारा प्राइमल फॉर्म में मैक्स दिया है तो कैनोनिकल में ऑब्जेक्टिव फंक्शन तो मैक्स में ही रहेगा, लेकिन सब्जेक्ट टू कॉन्स्ट्रेंट सभी subject to constant less or equal form में होना चाहिए। नहीं है तो उसे हम कन्वर्ट करेंगे। कैसे करेंगे, अभी एग्जांपल लेंगे तो उसे आपको अच्छे से क्लियर करा देंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो आइए देखते हैं इसका सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप में क्या है कि change the objective function of maximization the primal into minimization in the dual and vice versa. कहने का मतलब यह है स्टूडेंट कि अगर हमारा जो है, अगर हमारा प्राइमल फॉर्म मैक्स में है तो उसे हम डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए ऑब्जेक्टिव फंक्शन हमारा मिन जेड हो जाएगा और मिन जेड के साथ सारे और subject to constant greater or equal form में होना चाहिए। और अगर प्राइमल फॉर्म में हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन मिन जेड है तो डुअल फॉर्म में वो मैक्स जेड रहेगा और मैक्स जेड रहेगा ऑब्जेक्टिव फंक्शन और subject to constant less or equal रहेगा। नहीं रहेगा तो उसे हम चेंज करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, आइए थर्ड फॉर्म देखते, थर्ड स्टेप देखते हैं। थर्ड स्टेप में है student, the number of variable in the primal will be the number of constant in dual and vice versa. कहने का मतलब यह है कि अगर प्राइमल फॉर्म में नंबर ऑफ वेरिएबल्स एन है और नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट एम है तो डुअल फॉर्म में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो जस्ट इसका अपोजिट मतलब ट्रांसपोज हो जाएगा। नंबर ऑफ वेरिएबल्स तो कॉन्स्टेंट के बराबर एम हो जाएगा और नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट एन हो जाएगा। मतलब कि ये आपस में वेरिएबल और कांस्टेंट के नंबर्स आपस में क्या हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाते हैं। कैसे इंटरचेंज होंगे, जब हम एक क्वेश्चन लेंगे उससे आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फोर्थ स्टेप में क्या है student, cost coefficient in objective function of the primal will be right hand side constant of the constant in dual and vice versa. कहने का मतलब यह है जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन, जो डुअल फॉर्म का ऑब्जेक्टिव फंक्शन का, अ, वेरिएबल का जो है कोफिशिएंट रहेगा वो प्राइमल के जो कांस्टेंट के राइट साइड के जो वैल्यूज़ हैं वो हो जाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, कैसे होते हैं वो क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। एक हमने टेबल बनाया है स्टूडेंट, सभी को हम शॉर्ट में करके एक टेबल बनाया है। उस टेबल से आपको चारों स्टेप को हमने, अ, जो है मर्ज कर दिया है। तो for formulate constant we consider the transpose of the matrix. ठीक है, और कांस्टेंट के लिए हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट टू कांस्टेंट जब डुअल फॉर्म में करेंगे तो उसे क्या करेंगे, ट्रांसपोज करके उसके मैट्रिक्स के रूप में लिखते हैं। अब आप ध्यान रखिएगा, अगर प्राइमल फॉर्म में आपका ऑब्जेक्टिव फंक्शन मैक्स जेड है, जब कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन अगर मिन जेड है तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन मिन जेड ही रहेगा, लेकिन all subject to constant greater equal form में होने चाहिए। और जब हम कैनोनिकल से डुअल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, मिन जेड है तो ये मैक्स जेड हो जाएगा और ये subject to constant greater or equal है तो ये सारा लेस आर इक्वल हो जाएगा। अब अगर हमारा प्राइमल हमारा मैक्स जेड में है ऑब्जेक्टिव फंक्शन तो कैनोनिकल फॉर्म में मैक्स जेड ही रहेगा, लेकिन subject to constant less or equal रहे होना करेंगे, और अगर नहीं होता है तो। अब जब कैनोनिकल से हम डुअल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो मैक्स जेड तो मिन जेड हो जाएगा और ये जो लेस, लेस आर इक्वल है वो ग्रेटर आर इक्वल में कन्वर्ट करके लिखेंगे। ठीक है स्टूडेंट, ये चीज़ें हम बहुत अच्छे से तब समझेंगे जब हम प्रॉब्लम के ज़रिए से करेंगे तो। ठीक है, तो आइए प्रॉब्लम लेते हैं और देखते हैं कि प्रॉब्लम के ज़रिए हम कैसे किसी भी प्राइमल को कैसे हम डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो आइए लिखते हैं problem number one. Problem number one आपके सामने दिख रहा होगा स्टूडेंट। तो प्रॉब्लम नंबर वन को सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे आइए देखते हैं। प्रॉब्लम नंबर वन इसमें दिया गया है max z equal to x one plus three x two plus two x three, subject to constant दिया गया है three x one plus x two minus x three less or equal four, minus two x one plus x two minus four x three greater or equal minus seven, four x one plus two x two plus x three less or equal to six and x one comma x two comma x three greater or equal to zero. तो ये आपका प्राइमल फॉर्म में है, इसे डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो आपको हमने बताया था डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करने से पहले हम क्या करते हैं स्टूडेंट, हम करते हैं क्या, हम इसे पहले कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। कैनोनिकल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, अब अगर ऑब्जेक्टिव फंक्शन आपका मैक्स जेड रहेगा तो उसे हम मैक्स जेड कैनोनिकल फॉर्म में ऑब्जेक्टिव फंक्शन को चेंज नहीं करते हैं। मैक्स जेड है तो मैक्स जेड में ही लिखेंगे, मिन जेड है तो मिन जेड में ही लिखेंगे। तो हमारा कैनोनिकल फॉर्म में ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो जाएगा max z equal to x one plus three x two plus two x three, मतलब कोई हमने चेंज नहीं किया है। ठीक है स्टूडेंट, हमने कोई चेंज नहीं किया है, ये आपके सामने दिख रहा होगा। ठीक है, हमने कोई चेंज नहीं किया है। अब हमारा सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट हमारा होगा कैनोनिकल फॉर्म में। कैनोनिकल फॉर्म में देखो अगर max objective function max z होता है तो कैनोनिकल फॉर्म में अगर ऑब्जेक्टिव फंक्शन मैक्स जेड होता है तो all subject to constant less or equal होना चाहिए। तो सबका इसे लेस आर इक्वल होना चाहिए। तो देखो पहला लेस आर इक्वल है तो इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे, सेम टू सेम कॉपी कर लेंगे। Three x one plus x two minus x three less or equal to four पहला हो जाएगा। दूसरा इक्वेशन देखो ग्रेटर आर इक्वल है तो इसे लेस आर इक्वल में करने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो प्लस टू एक्स वन ये निगेटिव हो जाएगा, माइनस एक्स टू ये पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस फोर एक्स थ्री और ये माइनस सेवन माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे लेस आर इक्वल सेवन हो जाएगा। ये लेस आर इक्वल पहले से है तो इसमें कोई चेंज नहीं करना है। Four x one plus two x two plus x three less or equal to six and x one comma x two comma x three greater equal to zero. तो कैनोनिकल फॉर्म में हो गया स्टूडेंट। अब हमें क्या करना है, इसे डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, आइए देखते हैं कैनोनिकल से डुअल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, हम वो देखते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट, बहुत ध्यान से देखना है आपको, बहुत ध्यान से आपको देखना है। तो उसे क्या करना है, कैनोनिकल से हमें क्या करना है, डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले क्या करते हैं स्टूडेंट, हम लिखते हैं कि लेट, अब देखो इसमें थ्री वेरिएबल्स हैं तो हम थ्री वेरिएबल्स लेट करेंगे। Let W one, W two, W three be dual variables. अब देखो हमने बताया था कि अगर हमारा कैनोनिकल फॉर्म मैक्स जेड रहेगा तो डुअल फॉर्म जस्ट उसका अपोजिट मीन जेड हो जाएगा, और सब्जेक्ट टू कांस्टेंट अगर लेस आर इक्वल है तो यहाँ पे greater or equal, all greater or equal में रहेगा। तो subject to constant mean z में होगा, mean z equal to, mean z equal to. और हमने बताया था स्टूडेंट कि जब हम जो है डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो जो डुअल फॉर्म के वेरिएबल का कोफिशिएंट होता है वो कैनोनिकल वाले के राइट साइड, कैनोनिकल वाले के राइट साइड का जो हमारा कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट्स होते हैं, वो उसके साथ हम लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा, four W one plus seven W two plus six W three. और सब्जेक्ट टू कांस्टेंट क्या होगा स्टूडेंट, हमने बताया था सब्जेक्ट टू कांस्टेंट में हम क्या करते हैं, उसका ट्रांसपोज करते हैं। उसका क्या करते हैं स्टूडेंट, ट्रांसपोज करते हैं। कैसे करते हैं, अब देखिए स्टूडेंट, कैनोनिकल फॉर्म के सब्जेक्ट टू कांस्टेंट का कोफिशिएंट क्या है, three two four, three two four, one minus one two, one minus one two, minus one four one, minus one four one. अब इसे ट्रांसपोज करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे इसमें क्या हो जाएगा, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हो जाएगा, three one minus one first column, two minus one four second column, Four two one third column हो जाएगा। तो अब हमारा जो सब्जेक्ट टू कांस्टेंट लिखेंगे स्टूडेंट तो इसके साथ लिखेंगे डुअल फॉर्म का। पहले क्वेश्चन में हो जाएगा, देखो यहाँ पे लिख दो आप W one W two W three, क्या हो जाएगा हमारा? Three W one plus two W two plus four W three, three W one plus two W two plus four W three. और मिन के साथ हमेशा ग्रेटर आर इक्वल का साइन लगाएँगे। और अब यहाँ पे कांस्टेंट क्या लिखेंगे, जो हमारा कैनोनिकल फॉर्म का ऑब्जेक्टिव फंक्शन का पहला कोफिशिएंट है, क्या है, वन है, तो यहाँ लिख देंगे वन। सेकंड चेंज करेंगे student, one W one minus two W two, one W one minus W two plus two W three, तो W one minus W two plus two W three greater or equal canonical form का सब्जेक्ट टू कांस्टेंट का एक्स टू का कोफिशिएंट क्या है, थ्री, तो लिख देंगे यहाँ पे थ्री। और थर्ड क्या हो जाएगा, minus W one plus four W two plus W three, minus W one plus four W two plus W three. और थर्ड हमारा क्या है, एक्स थ्री का कोफिशिएंट क्या है, टू, कैनोनिकल फॉर्म वाला, यहाँ हो जाएगा ग्रेटर इक्वल टू टू, और where W one W two W three greater or equal to zero. तो ये आपका हो गया student complete answer in dual form. Clear. अब एक क्वेश्चन और देखते हैं स्टूडेंट, आपको और से अच्छे से क्लियर हो जाएगा। प्रॉब्लम नंबर देखिए आप, problem number two. Problem number two जो स्टूडेंट दिया गया है कि max Z equal to X one minus X two plus two X three, subject to constant दिया है X one plus X two plus X, X one plus two X two plus X three less or equal ten, two X one minus X three less or equal to two X one minus two X two plus X three X three less or equal six and X one comma X two comma X three greater or equal to zero. सबसे पहले कैनोनिकल फॉर्म में चेंज करेंगे स्टूडेंट। कैनोनिकल फॉर्म में चेंज करने के लिए ऑब्जेक्टिव फंक्शन चेंज नहीं करते हैं, मैक्स जेड मैक्स जेड ही रहेगा और यहाँ पे हो जाएगा X one minus X two plus two X three. Subject to constant सारे लेस आर इक्वल होने चाहिए, इत्तफाक से सारे लेस आर इक्वल हैं तो हम एज it is लिख लेंगे। X one plus two X two plus X three less or equal ten. यहाँ पे देखो एक्स टू नहीं है तो उसको जीरो कोफिशिएंट के साथ लिखेंगे, तो two X one plus zero X two minus X three less or equal to two X one minus two X two plus three X three less or equal six, where X one comma X two comma X three greater or equal to zero. अब हम जब कैनोनिकल से जो है डुअल फॉर्म में करेंगे तो लिखेंगे let W one comma W two comma W three be dual variable, तो मिन जेड इक्वल टू हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ राइट साइड में क्या है, ये कोफिशिएंट रहेगा W one W two W three का, ten W one plus two W two plus six W three. Subject to constant में जब ये मिन जेड है स्टूडेंट, क्योंकि मैक्स जेड का जस्ट अपोजिट हम लिखते हैं, कैनोनिकल का ऑब्जेक्टिव फंक्शन जस्ट अपोजिट लिखता, लिखा जाता है। अगर ये मैक्स जेड होता है तो मिन जेड लिखते हैं, मिन जेड होता है तो मैक्स जेड लिखते हैं। अब सब्जेक्ट टू कांस्टेंट में क्या करते हैं, पहले हम देखो इसके इसके सब्जेक्ट टू कांस्टेंट को हम मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं वन टू टू तो one two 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 zero minus two two zero minus two one minus one three one minus one three इसका ट्रांसपोज करते हैं तो क्या आ जाएगा one one two one first column क्योंकि इसका फ़र्स्ट रो फ़र्स्ट कॉलम हो जाएगा सेकंड रो सेकंड कॉलम हो जाएगा थर्ड रो थर्ड कॉलम हो जाएगा। इसके साथ डब्लू को अप्लाई करके हम लिखते हैं स्टूडेंट इसके साथ हम डब्लू को अप्लाई करते हैं, यहाँ पे क्या है? डब्लू वन लिखेंगे, यहाँ पे डब्लू टू लिखेंगे, यहाँ पे डब्लू थ्री लिखेंगे। ठीक है स्टूडेंट तो क्या करेंगे हम? देखो W one plus two W two plus two W three तो W one plus two W two plus W three greater or equal अब देखिए इसका कैनोनिकल फॉर्म का एक्स वन का कोफिशिएंट क्या है वन तो लिख दिया greater or equal to one greater or equal to हमने लिख दिया वन अब दूसरा लेंगे स्टूडेंट तो सेकंड रो क्या है? टू ज़ीरो माइनस टू लिखेंगे two W one plus zero W two minus two W three अब इसका मैक्स जेड का कैनोनिकल फॉर्म का एक्स टू का कोफिशिएंट क्या है? माइनस वन लिखेंगे greater or equal minus one third हमारा रो क्या है स्टूडेंट वन माइनस वन और थ्री वन माइनस वन और थ्री है। तो क्या हो जाएगा? W one minus W two plus three W three greater or equal x three का कोफिशिएंट क्या है कैनोनिकल फॉर्म का ऑब्जेक्टिव फ़ंक्शन का? टू तो हो जाएगा greater or equal to two where W one comma W two comma W three greater or equal to zero तो ये हो गया आपका डुअल फॉर्म में। ठीक है स्टूडेंट एक क्वेश्चन और लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड लेते हैं। जब मान लीजिए कि हमारा सब्जेक्ट टू कांस्टेंट इक्वल के फॉर्म में हो तो क्या करेंगे? Subject to constant equal form में हो तो हम कैसे इसे सॉल्व करेंगे? तो यहाँ पे है student min z equal to two x one plus six x two subject to constant है x one plus x two greater equal to two two x one plus x two plus six x three less or equal to six x one minus x two plus three x three equal to four and x one comma x two comma x three greater equal to zero इसे हमें डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो पहली बात, जहाँ पे जिस जो subject to constant equal form में होता है तो उसे हम दो इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। कैसे करेंगे स्टूडेंट लिखेंगे x one minus x two plus three x three एक बार लिखेंगे ग्रेटर आर इक्वल फोर और एक बार लिखेंगे लेस आर इक्वल फोर तो x one minus two x one minus x two plus three x three less or equal to four एक बार ग्रेटर आर इक्वल लिखेंगे, एक बार फोर तो अब हमारे पास देखो फोर कॉन्स्टेंट हो गया। वन टू थ्री फोर अब हम इसे करेंगे कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो लिखेंगे student min z equal to देखो, जब ये मिन जेड है तो कैनोनिकल फॉर्म में प्राइमल से मिन में चेंज करने समय ऑब्जेक्टिव फ़ंक्शन को नहीं चेंज करते हैं कि हो जाएगा min z equal to x one यहाँ नहीं है स्टूडेंट देखो यहाँ पे एक्स वन नहीं है तो एक्स वन ज़ीरो के साथ लिखेंगे zero x one plus two x two plus six x three अब सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट में मिन जेड के साथ all subject to constant canonical form में कन्वर्ट करते समय ग्रेटर आर इक्वल होना चाहिए।
तो पहला ग्रेटर आर इक्वल है तो इसमें चेंज नहीं करेंगे तो लिखेंगे x one plus x two यहाँ पे देखो एक्स थ्री नहीं है तो zero x three greater or equal to two एक क्वेश्चन फ़र्स्ट हो गया। सेकंड में क्या करेंगे student second less or equal है तो माइनस से मल्टीप्लाई करके ग्रेटर में कन्वर्ट करेंगे तो minus two x one minus x two plus minus six x three greater or equal to यहाँ पे सिक्स था, यहाँ पे सिक्स था तो माइनस सिक्स हो जाएगा। अब देखो थर्ड आपका ये है स्टूडेंट ग्रेटर आर इक्वल में तो कोई चेंज नहीं करेंगे x one minus x two plus three x three greater equal to four. चौथा वाला subject to constant less or equal है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो minus x one plus x two minus three x three greater or equal to minus four, where x one comma x two comma x three greater or equal to zero. तो ये आपका हो गया कैनोनिकल फॉर्म। अब इसे हम करेंगे डुअल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे स्टूडेंट। डुअल फॉर्म कन्वर्ट करने के लिए लिखेंगे student let W one W two W three W four, क्योंकि इसमें फोर सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट है तो फोर वेरिएबल हम लेट करेंगे। तो let W one W two W three and W four be dual variables. तो अब देखो कैनोनिकल फॉर्म में अगर मिन जेड होता है तो हम डुअल फॉर्म में जस्ट उसका अपोजिट मैक्स जेड लिखते हैं। तो मैक्स जेड इक्वल टू, अब देखो इस कोफिशिएंट के साथ ये वाला जो कोफिशिएंट है स्टूडेंट, ये पहले के साथ डब्ल्यू वन, दूसरे के साथ W two, W three, W four, तो two W one minus six W two plus four W three minus four W four, ये हो गया सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट। अब इक्वेशन में चेंज करेंगे स्टूडेंट, तो बहुत ध्यान से देखिए, पहले पहले वाले कोफिशिएंट के साथ W one W two W three first column के क्या हो जाएगा, W one minus two W two plus W three minus W four. तो पहला सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट हो जाएगा W one minus two W two plus W three minus W four. Max के साथ डुअल फॉर्म में सारे लेस आर इक्वल फॉर्म में होने चाहिए, तो लेस आर इक्वल. अब मिन जेड का एक्स वन का कोफिशिएंट क्या है जीरो, तो less or equal to zero, पहला सब्जेक्ट टू कांस्टेंट हो गया। दूसरा कैसे लेंगे, सेकंड कॉलम से दूसरा लेंगे, W one minus W two minus W three plus W four, तो W one minus W two minus W three plus W four less or equal, x two का कोफिशिएंट टू है तो less or equal to two. Third column से थर्ड कांस्टेंट बनेगा तो zero W one plus minus six W two plus three W three minus three W four, zero W one minus six W two plus three W three minus three W four less or equal, x three का कोफिशिएंट क्या है सिक्स, एक्स थ्री कोफिशिएंट क्या है सिक्स है, तो लेस आर इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे सिक्स। ठीक है student, where W one comma W two comma W three comma W four equal to zero, ये आपका डबल फॉर्म में हो गया। तो थोड़ा सा इसे और अगर हम रीअरेंज करें तो रीअरेंज करने के लिए स्टूडेंट क्या करेंगे हम, क्योंकि इसमें देखो हमने एक इक्वेशन से दो इक्वेशन बनाए हैं, तो इसको हमने क्या फिर दो से एक करेंगे, तो लिखेंगे let W one minus W four, W three minus W four equal to W three dash.
क्योंकि देखो हमारा इसमें मैक्स जेड में फोर वेरिएबल्स आ गए हैं, जबकि हमारा प्राइमल में क्या था स्टूडेंट, थ्री वेरिएबल्स ही हैं, तो इसको थ्री वेरिएबल्स के फॉर्म में ही फाइनल रीअरेंज करेंगे। तो कैसे अरेंज करेंगे वो बहुत ध्यान से देखना है आपको स्टूडेंट। तो हमारा हो जाएगा student max Z equal to, यहाँ मैक्स जेड था, max Z equal to two W one लिख दिया, two W one minus six W two minus six W two, यहाँ पे देखो फोर कॉमन ले लेंगे, फोर कॉमन लेंगे, W three minus W four हो जाएगा, उसके प्लेस पर हो जाएगा डब्ल्यू थ्री डैश, तो plus four W three dash. Subject to constant में, सब्जेक्ट टू कॉन्स्टेंट स्टूडेंट देखो W one minus W two W two तो सेम रहेगा, W one minus two W two, यहाँ पे क्या करेंगे W three minus W four के प्लेस पर लिखेंगे डब्ल्यू थ्री डैश, तो हो जाएगा plus W three dash less or equal to zero, less or equal to zero. अगला क्या है W one minus W two, W one minus W two, यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बचेगा, जब यहाँ माइनस कॉमन लेंगे स्टूडेंट, यहाँ इतने में माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस आ जाएगा W three minus W four, इसके प्लेस पे क्या हो जाएगा माइनस डब्ल्यू थ्री डैश, तो minus W three dash less or equal to two है तो लेस आर इक्वल टू टू हो जाएगा। नेक्स्ट जीरो डब्ल्यू वन, तो डब्ल्यू जीरो डब्ल्यू वन लिखने की जरूरत नहीं है, डब्ल्यू वन को इग्नोर करें क्योंकि यहाँ जीरो के साथ है, तो minus six W two, minus six W two, यहाँ पे थ्री कॉमन ले लेंगे तो W three minus W four बचेगा, तो plus three W three minus W four की प्लेस पर W three dash less or equal to six, तो लेस आर इक्वल टू सिक्स हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो अब लिखेंगे and W one W two greater or equal to zero and W three dash is unrestricted. ठीक है स्टूडेंट, तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो आज हमने student lecture number simplex method की सीरीज के लेक्चर नंबर एट में डिस्कस किया PRIMAL TO DUAL CONVERSION, कि कोई भी प्रॉब्लम अगर प्राइमल में है तो उसे ड्यूअल कन्वर्जन कैसे करते हैं। बस आपको ध्यान रखना है प्राइमल से पहले हम कैनोनिकल फॉर्म में करते हैं, फिर उसके बाद कैनोनिकल से डुअल फॉर्म में करते हैं, इतना आपको ध्यान रखना है। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा स्टूडेंट। नेक्स्ट लेक्चर में SIMPLEX METHOD ही सीरीज़ का कोई नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हर स्टूडेंट को इसका बेनिफिट मिल सके। ठीक है student, take care, bye bye, thank you.